दोस्तों KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय रेलवे सरकार जल्द ही जो रेलवे के कर्मचारी हैं उनको बहुत ही बड़ा झटका देने वाली है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा निकाला गया है। इससे आप दैनिक जो जागरण है, पेपर न्यूज़पेपर आता है, आपके घर आता है या आपके आसपास कहीं पर भी आता है, आप मोबाइल में इसे पढ़ सकते हैं। कल का आप ये कह सकते हैं कि न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं और आज के न्यूज़पेपर में डेट डिटेल दिया गया है कि आने वाला 2020 समझिए रेलवे कर्मचारियों के लिए बहुत ही बड़ा कह सकते हैं कि घाटे का समय या बहुत ही बड़ा मुश्किल समय आने वाला है। क्यों? क्योंकि रेलवे जो रेलवे जो गवर्नमेंट है वो 50 परसेंट कर्मचारियों का रिटायरमेंट ज़बरदस्ती जो वी आर एस सुविधा होता है, जिसे वॉलेंट्री रिटायरमेंट स्कीम स्कीम कहते हैं, और इसके साथ साथ कई ऐसे और आकर्षक जो स्कीम निकालने वाली है जिसके माध्यम से रेलवे कर्मचारियों के 50 परसेंट कर्मचारियों की छटनी होने वाली है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस आधार पे या रेलवे सरकार किस आधार पे कह रही है कि वो चीन से तुलना कर रही है। तो चलिए बात करते हैं कि रेलवे गवर्नमेंट क्या अपनी राय दे रही है, वो क्या कह सकते हैं कि चीन चीन देश से क्या तुलना कर रही है, जिसके आधार पर ये कह रही है कि आने वाला 2020 में वो 50 परसेंट कर्मचारियों की छटनी कर देगी। सबसे पहले इन्होंने ये कहा कि जितना भी हम कमाते हैं, रेलवे की जितनी भी आय होती है उससे 60 परसेंट या उसका 60 परसेंट हम सिर्फ कर्मचारियों का वेतन हो गया, भत्ते हो गए और पेंशन पे हम कह सकते हैं कि खर्च करते थे, तो हमारे पास पैसा बचता ही नहीं है, सो हमको फ़ायदा हो नहीं रहा। इसी के कारण से जो भी आज प्रेजेंट टाइम में लगभग चौदह लाख पद रेलवे में है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि लगभग तीन लाख से अधिक पद रेलवे में खाली है। वो भी अभी पिछले कहते हैं कि जनवरी में फॉर्म भराया था, अभी उसकी कोई प्रक्रिया नहीं है कि पेपर होगा कि नहीं होगा, होगा तो कब होगा इसकी कोई डिटेल नहीं है अभी, चाहे वो एनटीपीसी हो या ग्रुप डी हो, दोनों क्लियर नहीं है कि कब इसका एग्जाम होगा और कब इसकी वैकेंसी को क्लियर किया जाएगा। इस तरह से समझ सकते हैं कि रेलवे में प्रेजेंट टाइम में लगभग 10 लाख के करीब कर्मचारी कार्यरत हैं और बाकी जो पद है वो 3 लाख से ऊपर अभी संसद में भी पेश किया पेश किया गया था कि 3 लाख से अधिक रेलवे में पद खाली हैं। तो सबसे पहली बात इन्होंने ये कहा कि जो चीन में जो रेलवे ट्रैक की रूट है वो अगर बात किया कितनी लंबी है तो एक लाख साठ हज़ार समझिएगा, एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर लंबा और चीन में रेलवे का ट्रैक है। भारत में मात्र अड़सठ हज़ार पाँच सौ किलोमीटर लंबा ही रेलवे ट्रैक है अभी प्रेजेंट टाइम में भारत में। तो इन्होंने कहा कि जो चीन देश है वहाँ पे एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर लंबा रेलवे का ट्रैक है, उसको संभालने के लिए मात्र सात लाख कर्मचारी रेलवे में कैसे कि चीन देश में कार्यरत हैं। सात लाख कर्मचारी ही पूरे जो चीन है देश को उसको संभाल लेते हैं। वहीं भारत में अड़सठ हज़ार पाँच सौ किलोमीटर लंबाई रेलवे को संभालने के लिए चौदह लाख कह सकते हैं कर्मचारियों की आवश्यकता क्यों पड़ी है। ये रेल जो गवर्नमेंट है, रेलवे गवर्नमेंट, ये अपने जो बड़े बड़े अधिकारी हैं उनसे पूछ रही है कि आप इतना क्यों कह सकते हैं कि आराम कर रहे हैं, लोगों की छटनी क्यों नहीं कर रहे हैं। करीब तेरह लाख अस्सी हज़ार रेलवे में डाटा कह सकते हैं कि प्रोवाइड है, आप उसे देख सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जिससे क्लियर होगा।
देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि तेरह लाख कह सकते हैं कि अस्सी हज़ार कर्मचारी रेलवे में कार्यरत है, चाहे वो पद खाली हो या नहीं, वो गिना ही जाएगा इसकी समझ में कि रेलवे में इतने पद हैं। तो इतने पद क्यों कह सकते हैं, इतने लोग क्यों कार्यरत, जबकि चीन देश की तुलना में भारत में आधा ही रेलवे की लंबाई है। इसके बाद इन्होंने ये भी कहा कि भारत में प्रतिदिन अगर बात किया जाए कि भारत में प्रतिदिन कितने ट्रेन चलती हैं, चाहे वो मालगाड़ी हो या सवारी वाली गाड़ी हो, तो लगभग बाईस हज़ार कह सकते हैं कि ट्रेनें भारत में प्रतिदिन एक स्थान से दूसरे स्थान पे चलती है, चाहे वो इलेक्ट्रिक गाड़ी हो या कह सकते हैं कि जो डीजल वाली इंजन कह सकते हैं, डीजल वाली ट्रेन हो। आगे इन्होंने ये भी कहा कि हम रेलवे का प्रतिदिन प्रतिवर्ष कह सकते हैं कि विद्युतीकरण या जो इलेक्ट्रिक वाला कह सकते हैं कि हम कर रहे हैं, तो इससे क्या कहीं ना कहीं जो कर्मचारियों की जो संख्या है वो हमें घटाना ही होगा, क्योंकि पहले जो डीजल इंजन जब चला करता था, समझ सकते हैं कि आज मैं आपको बता दूं कि 2019 में कितने परसेंट जो है विद्युत हो चुका है, विद्युतीकरण हो चुका है, तिरालीस परसेंट रेलवे के पूरे जो रूट हैं, अड़सठ हज़ार पाँच सौ किलोमीटर जो लंबा ट्रैक है भारत का रूट है कह सकते हैं कि रेलवे का, उसमें से तिरालीस परसेंट रेलवे का कह सकते हैं रेलवे ट्रैक का विद्युतीकरण है। मात्र बस आपके पास 57 परसेंट रह गया है कि उसको विद्युत, वो भी सरकार ने टारगेट रखा है कि 2023 में हम इसके पूरा कर लेंगे। 100 परसेंट टारगेट है भारतीय सरकार का कि हम पूरी तरह से रेलवे को इलेक्ट्रिसिटी वाली कर देंगे, सभी पूरा विद्युती विद्युतीकरण कर देंगे। अभी सिर्फ तिरालीस परसेंट हो पाया है। तो इन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह से रेलवे का विद्युतीकरण हो रहा उसको देखते हुए कर्मचारियों की संख्या घटनी जरूरी है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि आने वाले 2020 में जो भी मैं अभी आपको बताऊंगा कि भारत सरकार क्या योजना लाने वाली है जिसके माध्यम से लोगों को ज़बरदस्ती रिटायर करने वाली है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि क्या है सरकार की योजना 2020 में क्या होगी लागू और जिसके माध्यम से लगभग 50 परसेंट लोगों को रेलवे से बाहर कर दिया जाएगा, चाहे वो कोई भी हो, कितने बड़े अधिकारी हो, चाहे वो ग्रुप सी के लेवल के हों या ग्रुप डी, सभी दोनों कहते कि विभागों की छटनी होने वाली है। तो सबसे पहले इन्होंने ये कहा कि रेलवे में जो भी लोग, सबसे पहला पॉइंट देखिए ये आपको ध्यान रखना होगा, अगर आप रेलवे के कर्मचारी हैं या रेलवे डिपार्टमेंट में अगर आप अभी कंपटीशन की तैयारी करके रेलवे में जाना चाहते हैं, चाहे वो एनटीपीसी के माध्यम से या ग्रुप डी में जाना चाहते हैं, तो आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि कैसे सरकार योजना ला रही है और किसे किस प्रकार उसको लागू करेगी। सबसे पहली इनकी योजना ये है कि जो भी लोग रेलवे में 30 साल तक नौकरी कर चुके हैं, सबसे पहली पॉइंट ये है कि जो भी लोग या जो भी कर्मचारी रेलवे में 30 साल तक की नौकरी कर चुके हैं उनको निकाला जाएगा, उनको वीआरएस या वॉलंटरी रिटायर स्कीम जो होता है उसके माध्यम से उनको सेवानिवृत्त किया जाएगा। या जिनकी उम्र जिनकी उम्र देखिए अगर आपने 30 साल नौकरी कर लिया तभी आपको सरकार निकाल देगी, या आपकी उम्र पचपन साल हो चुकी है तब भी आपको गवर्नमेंट, रेलवे गवर्नमेंट आपको निकाल देगी, चाहे आप कुछ भी कितने भी अच्छे काम करें उससे नहीं मतलब है, रिकॉर्ड आपका जो कहते हैं कि रिकॉर्ड आपका अच्छा उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन आपने अगर पचपन साल से ऊपर आपका एज हो चुका, पचपन साल भी अगर आपका हो गया तब भी रेलवे गवर्नमेंट आपको निकाल देगी। ये दो चीज़ हो गई। इसके बाद ये भी कहा गया है कि जो सी और डी ग्रुप के हैं, जो सी और डी ग्रुप के लोग हैं, चाहे इसके अलावा जो 30 साल कैसे ड्यूटी कर चुके हैं और जो जिनकी उम्र 55 साल हो चुकी है, देखिए दो दोनों में से एक कंडीशन फॉलो होना चाहिए। जैसे 30 साल आपने किया तभी आपको निकाला जाएगा, पचपन।
इसके बाद इन्होंने ये भी कहा कि जो सी और डी ग्रुप के लोग हैं उनका डाटा निकाला जा रहा है, तैयार किया जा रहा है कि कौन से लोग हैं जो कहते कि ड्यूटी नहीं करते हैं, आज आए पता चले तीन चार दिन छुट्टी मार दिया, ऐसे लोग इनको भी कह सकते हैं कि निकालने की तैयारी की जा रही है, इसका डाटा तैयार किया जा रहा है। जैसे इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको ये भी बताऊंगा। और ये भी आपको समझ में आना चाहिए कि जो भारतीय रेलवे या गवर्नमेंट है वो किस आधार पे, कौन सा रेलवे में एक रूल चलता है जिसके आधार पे ये कर्मचारियों को निकालने के लिए कह सकते हैं निकाल सकती हैं। तो भारतीय सरकार 56, ये सेक्शन 56 है जिसे हम कहते हैं फंडामेंटल रूट, कि सेक्शन 56 के अनुसार ये भी कहा गया है कि भारत सरकार के रेलवे कर्मचारियों को कभी भी किसी भी पद से किसी वक्त उसको निकाल सकती है। चाहे आपने देखा होगा हर विभाग में छटनी हो रही, जब से कह सकते हैं कि केंद्र सरकार में बीजेपी सरकार आई तब से हर विभाग में, चाहे वो पुलिस हो या हर विभाग में बड़े बड़े जो भी अधिकारी हैं जिनकी एज 50 प्लस हो चुकी है उनको निकाला जा रहा है। चाहे अभी आपने बीएसएनएल में देखा होगा, एमटीएनएल में देखा होगा, पुलिस में देख रहे हैं, हर विभाग में कैसे इस तरह से छटनी हो रही है, जिसे हम वीआरएस या कहते हैं कि कोई आकर्षण जो कहते हैं कि आकर्षण योजना सरकार लाती है, इसके माध्यम से उनको निकालने की कोशिश करे। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।